हेलो ट्रेडर्स, आज है थर्ड ऑफ मई और आज के ट्रेडिंग सेशन में मैंने बुक किया है वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड का Profit. तो सबसे पहले रिफ़्रेश करते हैं इस पेज को। देखो, आज के दिन मेरा एक एसएल हिट हुआ जिसमें फिफ्टी फाइव थाउजेंड का लॉस हुआ और ये मैंने शॉर्ट ट्रेड लिया था Nifty पे, एटीन थाउजेंड वन फिफ्टी का पी को बाई किया था मैंने, जिसमें फिफ्टी फाइव थाउजेंड का लॉस हुआ। और जो मैक्सिमम Profit हुआ है वो भी Nifty के ट्रेड्स में है। ये दोनों लॉन्ग ट्रेड्स थे। मैंने एटीन थाउजेंड का सी बाई किया जिसमें one lakh sixty seven thousand का Profit हुआ और एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का पुट मैंने यहाँ पे सेल किया था। तो ये भी एक लॉन्ग ट्रेड था। उसके अलावा भी मैंने कुछ और ट्रेड्स लिए जिसमें छोटे मोटे प्रॉफिट्स बुक किए, छोटे मोटे स्काल्पिंग ट्रेड्स थे। तो quickly let's go to the chart और अंडरस्टैंड करते हैं क्या लॉजिक था इन ट्रेड्स के पीछे। सो ये है Nifty का फाइव मिनट टाइम फ्रेम चार्ट और यहाँ पर आप देखोगे कल के क्लोजिंग से हमें एक गैप डाउन ओपनिंग मिली और खुलते ही मार्केट में एक अच्छा खासा सेल ऑफ आया। हमने ये लो लगाया, यहाँ से रिवर्सल दिखाया और मॉर्निंग में ही हमको एक रेजिस्टेंस जोन और एक सपोर्ट जोन मिल चुका था। मैंने ये एक जोन मार्क किया जो है फाइव मिनट टाइम फ्रेम का क्लोजिंग जोन। इसके नीचे मार्केट क्लोज नहीं हो रहा था, जा रहा था, लेकिन यहाँ से इमीडिएटली बाइंग आ रही थी। तो ये जोन भी एक मेरे लिए इंपॉर्टेंट जोन था। यहाँ से हमने फिर से डे हाई के आसपास पुल बैक दिखाया। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर ब्रेकडाउन दे के सस्टेन करता तो मैं मेरा बायस लॉन्ग साइड पे था, यहाँ पर मैं एक लॉन्ग ट्रेड लेता, लेकिन वैसे नहीं हुआ। उससे पहले मार्केट रिवर्स हुआ और इवेंचुअली अपने डे जहाँ से मॉर्निंग में सपोर्ट लिया था उसी लेवल के आसपास आ गया। अब यहाँ से फिर से एक पुल बैक की कोशिश की, लेकिन फिर मार्केट उसी लेवल पे आया, उस लेवल का ब्रेकडाउन भी दिया, लेकिन क्लोज़ नहीं कर पाया, उसके उसी जोन के आसपास क्लोजिंग दिया। उसके बाद जब मार्केट ने यहाँ से रिवर्सल कैंडल बन रही थी, ग्रीन कैंडल बन रही थी, तो इसका भी जो विग है वो इसी वो सेम विग है, यहाँ तक लो डिप लगाया और यहाँ से रिवर्स हो रहा था। तो जैसे ये रिवर्सल कैंडल बन रही थी तो मैंने यहाँ पे एक लॉन्ग ट्रेड लिया। एटीन थाउजेंड का सी ई मैंने बाई किया और मेरे जो टारगेट सेट किए थे, मैंने स्टॉप लॉस बिल्कुल छोटा सा इसी स्विंग के नीचे रखा था और मेरा जो टारगेट था वो इस स्विंग के ऊपर target one and day high was my target two. तो टारगेट वन तो बहुत ही स्मूथली रीच हुआ। यहाँ पर मैंने फिफ्टी परसेंट क्वान्टिटी बुक कर ली और रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट क्वान्टिटी को मैंने होल्ड किया था with a trailing S L below this candle. अब देखो मार्केट यहाँ पर एक नैरो रेंज में ट्रेड कर रहा था और सडनली हमें एक ब्रेकडाउन मिला। लकीली इस ब्रेकडाउन ने मेरा एस एल हिट नहीं किया, लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ कि इस पॉइंट पे मेरा जो Profit था वो अराउंड वन लाख थर्टी थाउजेंड के आसपास था और जब ये नेगेटिव कैंडल बनी तो वो सीधा वन लाख थर्टी थाउजेंड का Profit डिप होके सिक्सटी सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास आया।
तो इस नेगेटिव कैंडल ने मेरा जो माइंडसेट था वो थोड़ा सा डिटर कर लिया एंड uh, जैसे ये रिवर्सल आ रहा था तो I was like in double mind कि uh, फिर से हमें I was able to see one lakh twenty thousand plus profit. तो I was like not sure whether I will be able to hold it till this point. और जैसे ही एक अपटिक मिली तो मैंने around one sixty one lakh sixty thousand के आसपास वो ट्रेड्स को बुक कर लिया। उसके बाद मैंने वेट किया फॉर अ न्यू अपॉर्चुनिटी और मार्केट ने इस जोन का ब्रेकडाउन इवेंचुअली डाउन साइड पे दिया एंड यहाँ पे हमें जो जो लेवल को हम लोग रिस्पेक्ट कर रहे थे उस लेवल का हमें ब्रेकडाउन मिला विद अ स्ट्रॉन्ग कैंडल। तो इस कैंडल के क्लोजिंग के साथ मेरा व्यू थोड़ा बेरिश हो गया and I was looking for a shorting opportunity. तो मैंने इस पुल बैक का वेट किया और इस लेवल के आसपास मैंने शॉर्ट ट्रेड एंट्री बनाई। अब मेरा एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट एटलीस्ट अपने सपोर्ट थ्री पिवोट रेंज के आसपास जाएगा और मेरा एसएल इस कैंडल के ऊपर था, मेरी एंट्री यहाँ पर बनी थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली नेक्स्ट फाइव मिनट के कैंडल में ही मेरा एसएल हिट हुआ और इस इस लेवल पे मैंने फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास का लॉस बुक कर लिया। अब मैंने नेक्स्ट कपल ऑफ कैंडल्स को ऑब्जर्व किया तो मार्केट बार बार इस लेवल के नीचे डिप कर रहा था, लेकिन सस्टेन नहीं कर पा रहा था, क्लोजिंग नहीं दे पा रहा था। तो जब मार्केट ने यहाँ से एक इस लेवल के ऊपर निकला तो मैंने यहाँ पर एक लॉन्ग ट्रेड लिया। इस बार मैंने 19,200 के पीई को शॉर्ट किया था, बेसिकली उसको सेल किया था। तो मेरा ये लॉन्ग ट्रेड था और मेरा जो टारगेट था टारगेट वन एंड टारगेट टू। तो देखो टारगेट वन तो बहुत ही ईजिली अचीव हुआ, इनफैक्ट उससे ज़्यादा ही पॉइंट्स मिल रहे थे। तो मैंने क्या किया, इस उस पॉइंट पे इस कैंडल के क्लोजिंग के बाद मैंने जो मेरा ट्रेलिंग एसएल था वो इस लेवल पे लेके आ गया। तो इस कैंडल ने वो एसएल हिट किया और मैंने यहाँ पे वो ट्रेड से बाहर आ गया। तो आई होप आपको मेरे आज के ट्रेड्स की लॉजिक समझ में आई होगी। Thank you very much for watching and I will see you in my next video.